हेलो दोस्तों, हिंदी मिरर पर फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, अब की वीडियो में जो हम जानकारी लेकर आए हैं, वह जानकारी लेकर आए हैं क्वेश्चन बैंक से संबंधित, और ये क्वेश्चन बैंक जो है BA second year के स्टूडेंट्स के लिए है और पेपर का नाम है एजुकेशन। एजुकेशन की काफ़ी क्वेरीज आ रही थी स्टूडेंट्स की कि मैडम एजुकेशन का भी हमारे लिए लेकर आइए क्वेश्चन बैंक, तो हमने आपके लिए तैयार कर दिया है। हमें किसी स्टूडेंट ने प्रोवाइड कराया था सिलेबस BA second year का। अगर BA फर्स्ट ईयर और BA थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स को भी एजुकेशन का पेपर का क्वेश्चन बैंक चाहिए तो मैंने नंबर दिया हुआ है अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप वहाँ से नंबर लेकर व्हाट्सअप का, तो आप हमें एजुकेशन का सिलेबस सेंड करिए, तो आपको भी हम क्वेश्चन बैंक प्रोवाइड करा देंगे। लेकिन तभी करा पाएंगे जब आप हमें अपना सिलेबस सेंड करेंगे। चलिए अब आपके क्वेश्चंस बता देते हैं। यूनिट वन में जो क्वेश्चंस आपके बने हैं, पहला क्वेश्चन बना है मनोविज्ञान से आप क्या समझते हैं, मनोविज्ञान की परिभाषा दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है मनोविज्ञान के अर्थ एवं विषय क्षेत्र की व्याख्या कीजिए। एक चीज़ और, अगर BA second year के पास एजुकेशन के नोट्स नहीं हैं तो जो मैं क्वेश्चन बैंक लेकर आ रही हूँ इसमें से अगर आपको पर्टिकुलर किसी का भी आंसर चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि मैडम इस नंबर के क्वेश्चंस का हमें आंसर चाहिए और इस यूनिट में से चाहिए, तभी मैं आंसर प्रोवाइड करा पाऊँगी। बच्चे क्या लिख देते हैं कि मैडम इसके आंसर दे दीजिए, तो आंसर सारे तो नहीं दे पाएंगे क्योंकि बहुत कम टाइम आपके पास ही बचा है और मैं अभी सभी सब्जेक्ट के क्वेश्चन बैंक तैयार कर रही हूँ आपके लिए, तो उसमें भी टाइम लगता है क्वेश्चन बैंक बनाने में। तो इसलिए आप क्या करना है, मुझे पर्टिकुलर किसी क्वेश्चंस का जिसका आंसर आपको मिले ही नहीं, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दें, तो मैं ज़रूर कोशिश करूँगी कि आपको उसका आंसर प्रोवाइड करा पाऊँ। चलिए थर्ड क्वेश्चन, मनोविज्ञान व्यवहार का विज्ञान है, स्पष्ट करना है। फिर आपका फोर्थ क्वेश्चन यूनिट वन में से निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। एक तो संरचनावाद, दूसरा दूसरे का आपका नाम है गेस्टाल्टवाद, इन पर आपको टिप्पणी तैयार करनी है। चलिए अब चलते हैं प्रश्न नंबर पाँच की तरफ। मनोविज्ञान के विकास को ऐतिहासिक परिदृश्य में स्पष्ट कीजिए। शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र कौन से हैं? शिक्षा मनोविज्ञान की शिक्षार्थियों के लिए उपयोगिता को स्पष्ट करना है। तो ये सात क्वेश्चंस जो हमने बनाए हैं वेरी इंपॉर्टेंट हैं, यहाँ से आपके क्वेश्चंस आएंगे ज़रूर। चलिए आगे चलते हैं यूनिट टू पर। यूनिट टू में किस तरह के क्वेश्चन निकल कर आ रहे हैं देखते हैं। पहला प्रश्न है, बाल व्यवहार में आने वाली समस्याओं को आपको सूची बनानी है। किन किन समस्याओं का जो है बाल व्यवहार में सामना करना होता है उसके बारे में आपको बताना है।
मानव विकास की विभिन्न अवस्थाओं को संक्षेप में वर्णन करना है। किशोर अवस्था की विशेषताओं का उल्लेख कीजिए तथा इस अवस्था के विकासात्मक कार्यों को रेखांकित कीजिए। वेरी इंपॉर्टेंट 99 परसेंट इसकी उम्मीद रहती है और ये मानव विकास वाला भी 99 में आप लेकर चलिए, प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण है। आगे देखते हैं, विकासात्मक कार्य से आप क्या समझते हैं? पूर्व एवं उत्तर बाल्य अवस्था के विकास कार्य का विवरण आपको देना है। तीनों ही प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण हैं, एग्जाम में बन सकते हैं। नेक्स्ट है, टिप्पणी लिखिए। बाल्यावस्था की विशेषताएं, किशोर अवस्था की विशेषताएं, दोनों ही टिप्पणी बहुत ही महत्वपूर्ण है, तैयार कर लीजिए। अब आते हैं यूनिट थ्री पर। यूनिट थ्री में किस प्रकार के क्वेश्चन बनेंगे, चलिए चेक कर सकते हैं। प्राचीन या पवलाव अनुबंधन का उदाहरण सहित वर्णन करना है। क्रिया प्रसूत अनुबंधन का वर्णन कीजिए। Next question, question number three, क्रिया प्रसूत अनुबंधन में पुनर्बलन की विशेष भूमिका का वर्णन कीजिए। वेरी इंपॉर्टेंट है और क्रिया प्रसूत भी वेरी इंपॉर्टेंट है, इनकी 99 उम्मीद रहती है आपके एग्जाम में आने की। क्रिया प्रसूत तो बिल्कुल अच्छे से तैयार कर लीजिए, यहाँ से क्वेश्चन 100 परसेंट बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन अनुबंधन क्या है? प्राचीन एवं क्रिया प्रसूत अनुबंधन में अंतर स्पष्ट कीजिए। ये आपकी थी यूनिट थ्री, ठीक है। अब आते हैं यूनिट फोर पर। यूनिट फोर काफ़ी लेंदी है, प्रश्न भी अच्छे बनेंगे यहाँ से। तो देखते हैं पहला प्रश्न आपका क्या बन रहा है। बुद्धि से, बुद्धि की, बुद्धि को परिभाषित कीजिए, बुद्धि के शैक्षिक महत्व को समझाइए। 99 में लेकर चलिए इसको। शाब्दिक अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण लिखिए, अंतर परीक्षण में अंतर लिखिए, 99 लेकर चलिए। चले आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्तिगत व सामूहिक बुद्धि परीक्षण में अंतर स्पष्ट कीजिए। बुद्धि मापन के इतिहास पर एक निबंध लिखिए, इसको भी आप 99 में लेकर चलिए, ये भी प्रश्न बहुत अच्छे से एग्जाम में बनता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। थोड़ा आज गले में समस्या सी हो रही है, चलिए आगे चलते हैं। बुद्धि मापन का एक इतिहास क्या रहा है, बुद्धि मापन का इतिहास, तो शुरू से लेकर आखिर तक का आपको इसके बारे में बताना है। तो इस प्रकार से एक निबंध आपको तैयार करना है। विद्यालय के समय में बुद्धि वृद्धि करने से क्या लाभ है, ये समायोजित वाला जो आपकी यूनिट है, वो टॉपिक है, वहाँ से ये वाले क्वेश्चंस बने हैं। चलिए देखते हैं किस तरह के प्रश्न यहाँ पर बनेंगे। पहला प्रश्न इसमें बन सकता है, विद्यालय के समय में वृद्धि करने से क्या लाभ है। स्काउट गाइड इन कार्यक्रम से क्या लाभ होते हैं, स्काउट गाइड कार्यक्रम से क्या लाभ होते हैं, ये है। फिर है को समायोजित बच्चों के बारे में मनोचिकित्सक को दिखाना क्यों आवश्यक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। समायोजित, समायोजन, ये सब क्वेश्चंस आएंगे, हंड्रेड परसेंट आएंगे यहाँ से, ठीक है, इस वाले टॉपिक में से आपके।
फिर इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन बन रहा है आपका, अध्यापक अभिभावक संबंध अच्छे होने से बच्चों को क्या लाभ होता है? तो इस तरह के जो प्रश्न होते हैं, इनके आंसर आप खुद से भी लिख सकते हैं। इसमें पढ़ने की इतनी ज़रूरत नहीं होती है। थोड़ा इसमें आप बेसिक क्लियर कर लीजिए। बेसिक क्लियर करने के बाद आप इस तरह के प्रश्न को आंसर जो है खुद से भी अटैम्प्ट कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आपकी चारों यूनिट से हम क्वेश्चंस लेकर आए थे एजुकेशन के, और मुझे लगता है एजुकेशन के भी काफ़ी स्टूडेंट हैं, BA फर्स्ट ईयर में भी, BA second year, BA third year में भी। अगर आपकी स्ट्रेंथ अच्छी है और मेरे पास क्वेरी बहुत ज़्यादा आती है तो मैं एजुकेशन के तीनों ईयर के जो हैं आपको क्वेश्चन पेपर यानी कि क्वेश्चन बैंक प्रोवाइड करा सकती हूँ, लेकिन तभी जब मुझे कमेंट बॉक्स में क्वेरी मिलेगी। अब ये तो स्टूडेंट ने भेजा तो मैंने उसके लिए बना दिया है, और मुझे लगता है अगर उसको वीडियो पसंद आएगी तो वह ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर भी करेगा और लाइक भी करेगा। साथ में जो स्टूडेंट आज ही जुड़े हैं सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन हिट कर लीजिए। SRI DEV SUMAN UTTARAKHAND UNIVERSITY से जितनी भी जानकारी आपको दी जाती है बहुत सटीक दी जाती है, कुछ भी आपको फ्रॉड जानकारी नहीं दी जाती। जब भी भी आपकी वेबसाइट पर अपलोड हो जाती है कोई न्यूज़, कोई नोटिफिकेशन, तभी आप तक पहुंचता है, अदरवाइज़ नहीं। जब तक हम बिल्कुल अपने आप को सेटिस्फाई नहीं कर लेते हैं कि ये न्यूज़ बिल्कुल सही है, फेक नहीं है, तब तक आप तक नहीं पहुंचाते हैं। तो आज ही आपका एक नोटिफिकेशन आया, अभी मैंने थोड़ी देर पहले वो वीडियो अपलोड की है, उसको भी आप चेक कर लीजिए, क्योंकि कुछ पेपर्स की टाइमिंग भी चेंज हुई है और कुछ पेपर्स की डेट भी चेंज हुई है, उसको आप एक बार देख लीजिए। चलिए बने रहिए HINDI MIRROR के साथ, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एजुकेशन के स्टूडेंट्स के लिए पेपर को, और कमेंट बॉक्स में क्वेरी भी सेंड करते रहिए, क्योंकि आप क्वेरी सेंड करते हैं तभी पूरी हो पाती है, और आपको लगता भी होगा कि आपकी क्वेरीज पूरी की जा रही हैं तभी आप भेज भी रहे हैं। और लाइक ज़्यादा से ज़्यादा कीजिए, अच्छा लगता है, जितने व्यूवर्स हैं अगर उतने ही लाइक आते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। तो शेयर कीजिए, केयर कीजिए और लाइक कीजिए।